वेल्कम एट्स्रेंड्स तो लास्ट विक मैं राजस्तन किया हुआ तो वीडियो नहीं बना पए अपॉर्णिंग ली तो इस साथ इस विक हम कंटीनू करते हैं अपने एक्स वीडियो के साथ तो वोकिंग केपिटल क्रेडिट एजेस्ट्पेंट में हमने जो लास्ट डिस्क उसका एक सैंपल रिपोर्ट को हमने स्टडी किया और अनर्व क्या स्वेंट्स इंफ्रमेशन एक्सट्रेक्ट हो सकती है तो जो अंडर अंडर इंकम टेक्स एक्ट करनी होती है सी चार्ट अकॉंटेंट्स को अंडर इंकम टेक्स लॉप जो इंकम टेक्स का कानूं में तो जो आज का अपना टॉपिक है वो है कंपनी ओडिटर कोर्ट के उपर वो है कंपनी ओडिटर कोर्ट के उपर कि Company Audit Report क्या होती है और उसको Read कैसे करने है उसको Read कैसे करने है उसका Meaningful उसमें से Information कैसे निकालनी है या क्या है Meaningful Information पर ध्यान देना है तो देखिए सबसे पहले तो आप यह ध्यान दीजिए कि जो Tax Audit Report है Tax Audit Report है और जो Company Audit Report है Company Audit Report है इनको Govern कौन करता है पहले तो जो Tax Audit Report है वो Form 3CA, CB, 3CB and 3CD ऐसे 3 Forms के अंदर यह बनाई जती है इसका कोई Form नहीं होता है नेकजर्स होते हैं यह एक Independent Audit Report होती है यह Independent Audit Report होती है इसको Independent Audit Report भी बोलते है Independent Audit Report भी बोलते हैं इसको Statutory Audit Report भी इसको बोला जाता है मतलब यह अलग अलग नाम है Company Audit Report, Independent Audit Reports, Statutory Audit Report कारो रिपोर्ट अलग होती है जो वो एक अलग चीज़ है उसके बारे में मैं नेक्स टेक्चर में डिस्कॉस करूंगा अभी मैं फिलहाल जो डिस्कॉस कर रहा हूं वो है Company Audit Report Independent Audit Report, Statutory Audit Report और यह Tax Audit Report हम पिछली वीडियो में कवर किया था तो इसके अंदर अलग फॉर्म होता है इसका फॉर्मेट अलग होता है यह किसको देनी होती है Income Tax Department को यह Income Tax Department को देनी होती है ठीक है यह कौन से कानूम की वज़े से करने पढ़ती है Income Tax Law के वज़े से Income Tax Law की वज़े से यह Report Income Tax Department को देनी है और यह Report किसको देनी होती है यह Report देनी होती है हमने Shareholders को जो Company के Equity Shareholders हैं Equity Shareholders हैं उनको यह Report बना कि दी जाती है जिन को हम Company के Members बोलते हैं जिन्होंने Company Law पढ़ा है वो इस चीज़ को समझते होंगे बीकॉ में को देने होती है इसको इसके उपर income tax law लगता है और ये companies act companies act 2013 के अंडर की जाती है तो मतलब दोनों का governing law कानूं दोनों का अलग लग है ये इस कानूं के अंडर है ये इस कानूं के अंडर है इसमें specific points होते हैं specific points होते हैं जिनके उपर auditor अपना data accumulate करना होता है auditor ने अपना data accumulate करना होता है जो मैंने आपको उस दिन sample last lecture में sample audit report दिखा के उसमें काफी सारे 30 35 points थे उनके उपर auditor ने comment करना होता है तो इसका जो scope है वो limited है limited scope है इसका उन points तक ही limited है कि उन points तक का comment देना है इसका scope wider है इसमें comments सिर्फ comments वोले audit income tax वाले comments नहीं है इसमें company का wider sense में wider sense में auditor को बताना है कि company कैसा काम कर रही है और उसके internal controls किस तरह से accounting policies उसने ठीक दर्ण से apply की है या नहीं की है बलब many other matters मैं sample report अभी आपको दिखाऊंगा तो उसके अंदर आपको clear हो जाएगा tax audit report क्योंकि income tax lock-end रहती है यह किसी भी constitution पर applicable है किसी भी constitution पर लग सकती है जो section 44 AB जो turnover वाला criteria होता है जो पहले एक प्रोड का turnover के criteria आप जानते ही है कि उनको audit करवाना पड़ता था तो उनको सबको यह tax audit करवाना पड़ेगा तो जो यह tax audit करवाना पड़ेगा चाहे आप proprietorship concern है चाहे आप partnership concern है चाहे आप company form में है चाहे आप trust है कुछ भी है ठीक है तो आपको tax audit applicable होगा अगर आप 44 AB का threshold exceed कर जाते हो तो पर जो company audit report है यह सिर्फ companies और LLP के case में होती है तो उसके अंदर tax audit report तो चाहे एप applicable हो और company audit report कभी भी applicable नहीं होगी और जो companies होती है जो खाली companies है तो companies के case में tax audit report भी applicable हो सकता है और company audit report भी applicable हो सकता है उनको दोनों रिपोर्ट सब्मीट करनी पड़ सकती है जो उसके CAs है वो tax audit report भी बनाएंगे 3CB, 3CD में और company audit report या independent audit report या statutory audit report जिसको हम बोलते हैं यह भी बनाएंगे same company की यानिकि दो अलग-लग reports बनेंगी और जो practically काम करते हैं वो तो इस चीज़ को बढ़ेगी easily और असानी से जानते हैं कि practically भी दो-दो reports एक companies की काफी बारी बनती भी है तो tax audit कौन करता है यह भी chartered accountant करता है यह कौन करता है यह भी chartered accountant करता है company audit report तो क्यूंकि अगर आप आप लॉजिकल ही सोची अब आप credit manager है बैक में काम कर रहे हैं अगर आप customer से documents मांग रहे हैं तो अगर आपके पास proprietorship concern का case आया है और उसका section 44 AB का threshold एक सेट कर रहा है तो आ और अगर आपके पास company का case आया है तो चाहे उसके उपर tax audit applicable हो या ना हो क्योंकि tax audit applicable कब हो ना है जब आपने इस limit को exceed किया चाहे उसके उपर tax audit applicable हो ना हो पर company audit उसके उपर applicable हमेशा ही होगा company audit उसके उपर applicable होगा तो company का अगर case है जो वो private company है चाहे वो public company है तो आपको company audit report या independent audit report या statutory audit report मागणी ही मागणी है मैं bank में काम कर रहा हूँ तो मैं कई बर देखता हूँ कि लोगों को इस चीज के उपर भी गलख फैमी होती है credit managers को भी और sales managers sales team को तो कुछ जादे गलख फैमी होती है वो सोचते हैं कि हमने audit report को दे दिया तो that means enough है तो कई बर क्या होता है कि companies की case में वो tax audit report दे जते हैं और हम मागते हैं उनसे की company audit report भी दो और उनको ये समझाता नहीं है कि company audit report क्यों माग रहे है कई पर client के accountant को समझनी है ता कि उसको हम checklist में लिखके वैज देता है कि भाई या audit report दे दो वो tax audit report चिपका देता है और पांच दिन बार हम दोबारा मांगते है कि क्योंकि आपकी कंपनी फॉर्म होना चाहिए कि दोनों चीजें बिल्कुल अलग अलग है करेक्ट टेक्स रिपोर्ट के बारे में तो हम डिटेल में स्टडी कर चुके हैं तो अब हम audit in company audit report के बारे में स्टडी करते हैं यह देखिए एक company audit report मैं में गूगल से डाउनलोड की थी देखिए इसका नाम क्या रखा गया है इंडिपेंडेंट ऑडिटर रिपोर्ट इंडिपेंडेंट ऑडिटर्स रिपोर्ट ठीक है अभी हम आज हमने और कुछ नहीं करना बस इसी कोई पढ़ना है देखिए यह address किसो की गई है तू दा मेंबर्स ओफ शिरी रेनुका ट्यूना पोर्ट प्राइवेट इलिम्टेट मेंबर्स यानि की जो शेर होल्डर सांग उनको एड्रेस की गई है ठीक है तो अब देखो ऑडिटर क्या क्या लिख रहा है इसके अंदर ऑडिटर देखिए क्या क्या लिख रहा है वो इंसीट्यूट चार्ट अप्रफ इंडी की तरफ से रेफर्ड है तो उसके अंदर सेटन लॉज होते हैं कि कि लॉज के अंदर कंपनी अकांटिंग करेगी तो वो पता रहा है कि इंडी इसके अंदर हमने फिनैंशल स्टेटमेंट्स का रेनुका ट्रांस्पोर्ट प्राइ सबका हमने ऑडिट किया है हमारे उपीनियन में इन अवर पीनियन एंड तो बेस्ट अवर इंफ्रमेशन के मताबिक और एक्स्प्लाइनेशन के मताबिक तो कंपनी कंपनी ने क्या किया हुआ है कि इंडी इसके अकॉडिंग जो बैलेशीट्स बनाई है देखिए इसमें ऑडिटर जो है आपको फस्ट पेराग्राफ में यह समझा रहा है कि जो इंडी इस है मतलब इंडी इसको आप सब्जिए की अकाउंटिंग करने के जो ने कि एके और फेर यह दे रही है मतलब क्या है कि अप्रेजंट बैले शीट प्रिजंट कुछ और किया हुआ है मतलब घपला नहीं है ठीक है तो अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स को जनरली अप्लाई किया गया है अब कह रहे हैं अब इन्हों ने यहां पर दे दिया अपना opinion कि मेरा यह opinion है अब यहां पर बता रहे हैं कि मैं इस opinion तक कैसे पहुंचा basis of our opinion कहते कि हमने जो audit किया है वो auditing standards के based के उपर किया है Institute of Chartered Accountants of India accounting के जैसे rules बनाती है वैसे ही audit करने के भी rules बनाती है कि audit कैसे कैसे करना चाहिए ठीक है तो हमने जो auditor उसके जो और सेंट अपना audit को किया है और उसको पूरे due diligence के साथ हमने निभाया है अब देखो वो क्या report कर रहे हैं material uncertainty related to going concern वो कह रहे हैं कि हमें going concern का क्या मतलब होता है कि जो company है वो लगातार चलती रहेगी वो company लगातार चलती रहेगी बंदली होने वाली अगर कहीं पर auditor को audit करते समय यह ध्यान रहे यह लगे कि company going concern नहीं है company बंद हो सकती है तो वो उसके ओपर comment करेगा देखिए as a banker हमारे लिए information कितनी important है अगर कल को auditor की कमेंट कर रहा है कि मेरे recording यह company going concern है तो अपने को यह पता लग जाता है कि वही auditor को कोई ऐसी critical information नहीं मिली जिसकी विज़ा से company के ओपर उसको company की future के ओपर उसको doubt हो अगर उसको मिलती तो वो report करता तो वो report करता तो देखिए उसने report किया है कि उसके losses है उसकी जो capital है वो erode हो चुकी है खतम हो चुकी है इस तरह से losses है तो company के liabilities ज्यादा है current assets कम है तो इस वज़े से company may be unable to discharge liability कि अपनी liabilities को company pay off नहीं कर पाएगी तो इस वज़े से हमें doubt है कि company going concern है और नहीं रह पाएगी नहीं रह पाएगी देखे कितने critical information है अगर आप यह information पहले ही पढ़ देंगे प्रपोजल में तो आपका case सीधा सीधा decision हो जागा सीधा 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 पर reject कर देंगे case कि भाई मेरको और case में बुचन की दूत नहीं है auditor ने यह लिखा हुआ cases में अगर वो going concern के उपर उसको doubt भी होना तो तब भी CS report करते नहीं है वो यह लिख देंगे कि मेरे view में तो या मेरको जो information provide की गई अपना पला जाड़ देंगे कि उसके according तो मेरको लगता है कि going concern है बाकी तो management की responsibility होती है इस तरह से तो अगर उसने लिख दिया audit report में कि going concern है और आपको उपका sales वाला मुले कि देखो sales उसके CA ने लिखा है कि going concern है तो आपकी डाउट करने पर तो भाई यह चीज़ के साथ उसको समझा देना कि मेरको कि not going concern फिर हम मानने के क्योंकि हम conservative होके चलेंगे इस चीज़ में करेक्ट तो देखे यह उसने अपना दिया उसके बाद वो की auditor मेंटर्स में बताएगा कि बलब जो उसने क्या क्या observation उसकी आई है कि जैसे उसने बताया कि company ने defer tax asset को अपना reasonable certainty के साथ हम अजैसे नहीं कर पा इसमें आपको की उसकी accounting का पता चल जाएगा कि accounting में accounting करते समय company ने क्या क्या चीजों का किया हुआ है उपर नीचे कि जो उसके financial results को इपक्ट कर सकते थी कि अधर इंफोर्मेशन में दोस्तर में बताया कि को एनी अधर इंफोर्मेशन हमें मिली है नहीं मिली है तो वह बाकि वह लिखता कि उनकी responsibility है यहां पर इसने अपना पल्ला जाड़ दिया कि भई मैं अपना opinion दे रहा हूं बट जो मेरे मेरे opinion का मतलब यह ही होती है कि उसक सब्सक्राइब कोई भी एरर से कि उसमें कोई एरर ना हो मिस्टेटमेंट ना हो कोई फ्रॉड ना हो देखिए और ने तो अपना audit करना है आपने उसको invoice ही फेक दिखा दिये सारे तो वह तो audit करके चला जाएगा invoice के साफ से books के entry को तो उसको कैसे पता चलेगा कि invoice is fake थे है कि इन प्रपेरिंग ना फ्रेंशल स्टेटमेंट मैनेजमेंट इस रिस्पोंसिबल फॉर अजैसिंग तो आपको उसकी बात की यकीन नहीं करना आपको एज़ा अपने केस को पूरा अजैस कर रहे तो ऑडिटर ने पनी रिस्पोंसिमिल्टी नताई है कि मैंने ऐसे अपना अब फरनेशल स्टेटमेंट को ऑडिट किया है अब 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 जेक्टिव इस टुअब ऑप्टेन रीजनेबल अशॉरेंस इंशॉरेंस नहीं अशॉरेंस हम अपना विश्वा आपको भरोसा आपको पक्का पक्के पहर ही नहीं हम यह बता पारे हैं जस्ट कि बही जो मेट कर लेजे मैं इसको कोई कर देता हूं नीचे तो कोई फिनेशल कंट्रोल में कोई अरव नहीं है कोई आंटिंग पॉलिसम को दिक्तर नहीं है कोई अ मैनेजमेंट का गोइंग का कंदा उनका ही होता है देखें हम यह जैसे चोटी-चोटी लाइंज है कि भी कम्मुनिकेट विद दोस चार्ज विदे मैनेजमेंट के साथ डिसक्स कर ली है ठीक है तो वी है अब देखें लीगल और रिगॉलेटरी रिक्वारमेंट के उपर उन्होंने पने रिचोट दिया है किया रिचोट दिया है यह थ्यान से पढ़ने वाला होता है अपने को आगाराइट भी वी एफ सौट और उप्टेंट और एंट एंट इन एंफ्ट्रमिशन और यह सारी इंफ्रमिशन लिए है हमारी उपिनियम में प्रॉपर बॉस ऑप अगाउंट में जो एंट्री है जो टैली में जो बुकिश एंट्रीज की हुए उनके सापसी पैलेट और प्रॉप्ट आनलोस अगाउंट और उसमें कोई कि ऐसे नहीं है कि घपला किया हो और इंग स्टेंडर्स को अपलाई किया गया है डिर्क्र से जहाँ जहाँ रिटन वादे लेने हैं वो ले चुके हैं इंटरनल फिनेशल कंट्रोल यानि कि कंपनी में ऐसा नहीं है कि कोई एक दूसरे के काम को कोई चेक नहीं कर रहा है सब ल को मैंने खुद रिजेक्ट किये कि जब उन्होंने लिखा कि कंपनी के ओपर पैंडिंग लिटिकेशन काफी चल रहे है तो उससे पर पता चल जाता है कि कंपनी कहीं फसी हुई है कि उसको पर पहले केसी की विज़य से उनके ओपर काफी लिएबिल्टी आ गई है बट अग कई आपको कुछ information तो मिलती है यहां से ठीक है तो मैं auditor court जब company auditor report हमेशा जब पढ़ता हूँ न तो उस में से मैं सिर्फ concern वाले point टूनरे की कोशिश करता हूँ यह जो points है न कि company ने सारी books of account को comply किया है प्रोपर मेंटेन किया है प्रोपर financial control है कोई litigation नहीं है going concern company है इन चीज़ों के उपर तो मैं कभी ध्यानी निदेता अगर auditor ने इन चीज़ों को लिखा भी है न पॉस्टिव लिखा भी है तो मैं इन चीज़ों के उपर कभी ध्यानी भी देता मैं company audit report उस सिर्फ इसी context में पढ positive भी मिलेगा नेगटिव लिखे के देए गाई नहीं चाहिए नेगटिव उसको पता चल भी चाहिए तब भी रिपोर्ट नहीं करेगा ठीक है यह सब को ही पता कि ऐसा होता है उसके बाद नीचे आजाएगे अनेगजर ए देखिए उसके बाद फिर उन्होंने लिखा है कि maintain proper records ठीक है कहते हैं फिक्स असर्ट की physical verification उन्होंने कम management नहीं की है कोई वो नहीं आई है इसमें उन्होंने लिख दिया कि physical verification जो है does not arise लिखा हुआ है बट जो उसमें भी आप टेक्स प्रेंट भी देखेंगे नहीं उसमें लिख दिते हैं कि management करती है ठीक है कहते हैं कोई इनके पास inventory नहीं है ठीक है यह आपके लिए concern वाले point होते हैं वैसे basically कोई inventory नहीं कोई कंप्री ने किसी और फर्म में लोन नहीं दिया हुआ यह important point है कोई guarantee security नहीं दी हुई ठीक है section 185-186 के अंडर यह भी आपके लिए important point है देखने वाला as underwriter कि कोई guarantee भी करा तो नहीं दे रिखती है ओर लोन में ठीक है कोई भी undisputed amount payable नहीं है यह भी अपने लिए important information है कि government को कोई पैसा ऐसा dispute वाला नहीं है कि undisputed amount है सारी ठीक है तो जो भी payable है वो undisputed है कोई case पूसर नहीं चल रहा कहने का मतलब तो similarly income tax or sale tax and duty of custom में कोई dispute नहीं है कि यह देखिए company ने कोई किसी से पैसा बोरो नहीं किया financial institutions से यह भी अपने लिए important information है जानने के लिए कि कोई IPO नहीं निकालना उसके बाद manager नहीं कोई पे किया में लग यह सारी information आपको पढ़के न कंपनी के मारे में पता चलता कि कंपनी क्या कर रही है तो मैं इसी मेरे से सिर्फ वही points आपको highlight करवा रहा हूँ कि उसके बाद देखे related party transactions का आगया कि अपनी गुर्प concerns के साथ कोई transactions की है तो उनको adequately disclose किया गया है वो notes of accounts में disclose किया होता है उसमें आपको पढ़ना मौझ जरूरी है इस चीज़ को तो यह चीज़ हो गई आपके और उसके बाद आगे आपका उपर में आपको और पॉइंट हाइलेट कर देता हो यूडिया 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 इन मेंशन किया है मैंने आपको लास्ट एक्षर पर भी समझा था कि यूडिया इन अगर है यहां पर तो आपको online जाके आए तो भाई यह member active है यह नहीं पता लगे कि कोई बोकस ही था यह तो बंदे की डेंथी हो चुकी दी से membership नुमर वाले तो भूला भी यह membership नुमर एक्टिव है भी यह नहीं यह आप चेक तर लिजी website पे जाके इसके बाद एक्षर भी आ गया एक्षर पी तो इंटरनल फिनेश उसको कोई चेक नहीं कर रहा है उसको कोई चैक नहीं कररаты चाम पोड़ा करके निकल सकता है कुछ भी कर सकता है अदर इस तरह से इस तरह से बनाए हुए है कि कल को एक भा काम दूसरा बंदा चेक करता हो और बंदा अपनी हो सब्सक्रणा कर सकता है इस फो गिस इंटर्नल फेनिशल कंट्रोल है यह नहीं है बेसिज अपने अडिटिंग स्टेंडर्स के हैं जो चेक करते हैं ठीक है अब उन्होंने मीनिंग मैंने अपको ब्रीफ करी दिया कि अपनी उपीनिन दे दिया कि हमारे इंटर्न फेनिशल कंट्रोल एक्जिस्ट करते हैं बस यह उसके बाद बैले शिट स्टार्ट हो गए तो यह चीज होती है उनकी कंपनी की और इसमें से 57 कोईंट ही होते हैं जो प पार्टी ट्रांजिक्शन्स और जो मैंजेरील रेमोंट्रेशन हो गया और पेंडिंग लिटिकेशन्स हो गया जो गवर्मेंट्स को पीएफ सेट्रल सेल टेक्स इंकम टेक्स वेल्टेक्स कुछ भी इस तरह की लैविल्टी को डिस्प्यूट पर नहीं है इन तरह के सब्सक्राइब लेनी है और इन कंपनी ओडिटर पोर्ट से रेलेवेंट इंफ्रमिशन अपने को क्या मिलती है और बस वही चीज़ को पकड़ के चलिए कि कंपनी ओडिटर पोर्ट में अगर सब कुछ अच्छा लिखा भी हुआ है तो उसको आपने अपनी जिंदगी का हि इंफ्रमिशन ही डाली होती है तो आपको अपना क्रेडिट अन्राइटिंग इंडिपेंडेंटली उसी तरीके से यह जैस करना है तो नेक्स लेक्चर में हम मेरे को पीछे कुछ लोगों ने बोला था कि 3CA 3CB के बीच में डिफरेंस भी समझा देना और वो मैं नेक्स लेक काईक्श में लोगों तोैतर हो ए्या है दूब सक्टा है